टीम इंडिया साउथ अफरी का ए खिला 5 मैचों की T20 सिरीज खेलने वाली है जिसका पहला मुकावला 9 जून को दिली के अरुन जेटली स्टेडिया में खेला जाने वाला है इस सिरीज में टीम इडिया के स्टार 23 गेंडबाज जस्परी बुमरा को आराम दिया गया है लेकिन के बदले टीम में घातक गेंडबाज को मौका दिया गया है जो जस्परी बुमरा से भी घातक योरकर फैंकने के लिए जाना जाता है वैसे तो इस सिरीज के लिए कई युवा और अनकैप्ट खिलाडियों को टीम में शामिल किया है जिसमें अर्शिदीब सिंग का भी नाम शामिल है अर्शिदीब सिंग की बात करें तो ये जस्परी बुम्रा से भी घातक योरकर फैक्ते हैं आईप्यल के इस सीजन में सभी इनकी गेंदबाजी से वाकिफ होंगे इन्होंने अपनी घातक गेंदबाजी से आईप्यल 2022 में विरोधी टीमों के बल्लेवाजों के छक्ये छुडाए थे और इसी कितम पर सेलेक्टर सने ने टीम इडिया में शामिल किया है और जस्पुरी बुम्रा की जगें अर्शिदीब सिंग ही उनकी जगें लेने वाले हैं बता दे कि अर्शिदीब भी जस्पुरी बुम्रा जैसे ही घातक योरकर फैकने में माहिर है उनकी गेंदबाजी की बात करें तो ये गेंदबाज दबाओ की परिस्तितियों में भी लागातार अच्छा परदर्शन कर सकता है इसके अलावा है डैथ ओवरों में बेहदी घा तक गेंदबाजी करते हैं जिसका नजारा ये IBL के इस सीजन में पेश कर चुके हैं आरशिदीप सींग काफी तेजी से आगे बढ़ रहे हैं और ऐसा ही परदर्शन रहा तो टीम इंडिया में ये अपनी स्थाई जगें बना सकते हैं देखना होगा कि अरशिदीप सींग अपनी गेंदबाजी से कितनी जल्दी बना पाते हैं तो आप भी अपने नजरे बनाए रखें साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए और जुड़े रहे हैं हड्लाइन स्पोर्ट्स के साथ